नमस्कार दोस्तों, मैं इस चैनल का होस्ट धर्मेंद्र आप सभी आंगनवाड़ी कर्मचारियों का स्वागत करता हूँ इस नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आंगनवाड़ी कर्मचारियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। यानी कि दोस्तों, अब आने वाले लोकसभा चुनाव 2019, इस लोकसभा चुनाव में इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों व अन्य सरकारी कर्मचारियों की लगेगी ड्यूटी, जिसके माध्यम से उनको इस ड्यूटी का कितना मानदेय दिया जाएगा, इसकी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो प्लीज़ दोस्तों, बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और अगर आप फ्रेंड्स इस चैनल पर और हमारे इस वीडियो में पहली बार हैं तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों नीचे लाल वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को इनेबल कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे द्वारा भेजी गई और आंगनवाड़ी की कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ की अपडेट की नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको जानकारी मिलती रहेंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लीजिए पूरी खबर की अपडेट। तो आप देख सकते हो वीडियो के थंबनेल में कि आंगनवाड़ी आशा खुशखबरी, आंगनवाड़ी बहनों को लोकसभा चुनाव में मिलेंगी ड्यूटी और इस चुनाव में इनको कितना भत्ता दिया जाएगा, यानी कि दोस्तों इस चुनाव में ड्यूटी करने पर इनको कितना मानदेय दिया जाएगा, ये पूरा आप देख सकते हो वीडियो के थंबनेल में कि पंद्रह सौ रुपये प्रतिदिन इन कर्मचारी को दिया जाएगा लोकसभा चुनाव ड्यूटी का मानदेय। और इसके साथ ही अठारह हज़ार रुपये मानदेय के अलावा तीन हज़ार रुपये की अतिरिक्त पेंशन भी इनको दी जाएंगी। इसकी पूरी डिटेल के माध्यम से आपको जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलेंगी। तो देख लेते हैं फ्रेंड्स न्यूज़, आप देख सकते हो मध्य प्रदेश और होशंगाबाद से न्यूज़ है और नई दुनिया ऑनलाइन न्यूज़पेपर उसी के माध्यम से हमें प्राप्त हुई है। आप देख सकते हो मतदान और मतगणना कर्मियों के लिए मानदेय की दरें हुई निर्धारित, सत्रह अप्रैल 2019 की न्यूज़ है। लेकिन फ्रेंड्स आपको बताना हमारा बहुत ही बड़ा कर्तव्य बनता है, क्योंकि दोस्तों हमारा चैनल ही आंगनवाड़ी से जुड़ी और जो भी गवर्नमेंट जॉब और नौकरी भर्ती निकलती है उनसे संबंधित लेटेस्ट खबरों की अपडेट आपको मिलती रहती है। होशंगाबाद, भारत निर्वाचन आयोग ने लोकसभा चुनाव में मतदान और मतगणना के कार्य में तैनात की जाने वाले वे अधिकारियों कर्मचारियों के लिए मानदेय की दरें निर्धारित की हैं। यानी दोस्तों भारतीय निर्वाचन आयोग ने लोकसभा चुनाव 2019 में मतदान और मतगणना के कार्य में तैनात कर्मचारी और अधिकारी उनके लिए मानदेय की दरें निर्धारित कर दी गई हैं। मानदेय की दरें लगभग वही हैं जो विधानसभा चुनाव के दौरान तय की गई थी। यानी कि फ्रेंड्स जो दरें जो इन कर्मचारियों को मानदेय जो विधानसभा चुनाव में इनको दिया जाता है वही मानदेय की दरें इस लोकसभा चुनाव में भी उनको दी जाएंगी। मतदान व मतगणना कर्मियों को मानदेय प्रशिक्षणों में उपस्थित रहने एवं सामग्री प्राप्त करने के साथ साथ मतदान और मतगणना के दिन ड्यूटी पर मौजूद रहने के लिए ही देय होगा। यानी दोस्तों आपको इस बात से समझ आ गया होगा कि जो आंगनवाड़ी कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी और अन्य भी जो अधिकारी कर्मचारी हैं वो अगर मतदान व मतगणना कर्मियों को मानदेय प्रशिक्षण में उपस्थित रहने, यानी दोस्तों इनको जो मतदान होने से पहले, लोकसभा चुनाव से पहले इनको जो मतदान के लिए प्रशिक्षण दिया जाता है उसमें उपस्थित होना अनिवार्य है। और इसके साथ ही मतदान के दिन ड्यूटी में मौजूद रहना भी अनिवार्य है। अगर कोई अनुपस्थित रहा है तो उनको ये दे नहीं दिया जाएगा, उपस्थित रहने वालों को ये मानदेय दिया जाएगा। निर्वाचन आयोग द्वारा इस बारे में जारी पत्र के अनुसार पीठासीन अधिकारी और गणना पर्यवेक्षक को अब तीन सौ पचास रुपये प्रतिदिन की दर से मानदेय का भुगतान किया जाएगा और जबकि मतदान अधिकारी और गणना सहायक को दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन के मान से मानदेय प्रदान किया जाएगा। और इसके अलावा भी जो निर्वाचन आयोग ने मतदान और मतगणना कार्य में नियुक्त चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को डेढ़ सौ रुपये प्रतिदिन की दर से इनको मानदेय का भुगतान करने के निर्देश जारी किए गए हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये पूरी न्यूज़ आपको दे रखी है। जो पीठासीन अधिकारी और गणना पर्यवेक्षक हैं उनको तीन सौ पचास रुपये प्रतिदिन की दर से इनको मानदेय मिलेगा और इसके अलावा जो अधिकारी गणना सहायक हैं उनको ढाई सौ रुपये और जो नियुक्त चतुर्थ श्रेणी अधिकारी हैं कर्मचारी हैं उनको डेढ़ सौ रुपये प्रतिदिन की दर से इनको मानदेय दिया जाएगा। मतदान और मतगणना में नियुक्त किए जाने वाले कर्मचारियों को दिए जाने वाले मानदेय की दरें पूरे दिन के लिए एक ही दिन के हिस्से के लिए निर्धारित की जाएंगी। यानी कि दोस्तों ये प्रतिदिन का मानदेय दिया जाएगा और एक दिन का मानदेय इनको आप देख सकते हो पूरी दरें दे रखी हैं, तीन सौ पचास रुपये, दो सौ पचास रुपये, डेढ़ सौ रुपये। और आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि भोजन के लिए भी इनको दिए जाएंगे डेढ़ सौ रुपये अलग से, यानी कि एक सौ पचास रुपये इनको अतिरिक्त राशि भी दी जाएंगी जिससे वो भोजन भी कर सकेंगे। निर्वाचन आयोग ने मानदेय के साथ ही मतदान और मतगणना कार्य में नियुक्त कर्मचारियों को डिब्बा बंद भोजन एवं जलपान के लिए एक सौ पचास रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन के मान से राशि तय की गई है। यानी कि हर एक व्यक्ति को जो आंगनवाड़ी कर्मचारी हैं, जो भी सरकारी कर्मचारी है जिसकी ड्यूटी लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में लगेगी, उनको जो ड्यूटी प्रतिदिन की ड्यूटी के हिसाब से जो अलग पैसा मिलेगा उसमें भोजन का भी पैसा सम्मिलित किया गया है। और भोजन के पैसे के साथ इनको डेढ़ सौ रुपये दिए जाएंगे, जो बंद डिब्बा भोजन के लिए ये डेढ़ सौ रुपये दिए जाएंगे इन व्यक्तियों को। यदि किसी कारण से मतदान या मतगणना में लगे कर्मचारियों को डिब्बा बंद भोजन उपलब्ध नहीं कराया जा सकता तो यह राशि उन्हें नगद प्रदान भी की जाएंगी। यानी कि फ्रेंड्स अगर किसी कारणवश मतगणना या मतदान में लगे कर्मचारियों को बंद डिब्बा भोजन इनको नहीं उपलब्ध किया जाता तो उनको डेढ़ सौ रुपये नकद राशि भी दी जाएंगी। आयोग ने यह स्पष्ट किया है कि मानदेय और डिब्बा बंद भोजन के लिए उपलब्ध कराई जाने वाली यह राशि उन सुरक्षा कर्मियों के लिए समान रूप से लागू होगी जो वास्तव में मतदान केंद्रों और मतदान के केंद्र पर तैनात किए जाएंगे। यानी कि दोस्तों जो आंगनवाड़ी कर्मचारी या सरकारी कर्मचारी लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में मतदान केंद्रों पर कार्यरत रहेंगे उनको यह राशि दी जाएंगी और यह राशि समान रूप से सभी को एक समान ही दी जाएंगी।
इसी के साथ ही मतदान और मतगणना के दिन सुरक्षा के लिए तैनात की जाने वाले पुलिस कर्मियों, mobile party, home guard, forest guard, ग्राम रक्षक दल के सदस्य, एनसीसी के डेट्स, भूतपूर्व सैनिक और केंद्रीय रिजर्व दल के सदस्यों को भी डिब्बा बंद भोजन का नकद राशि उपलब्ध करवाई जाएंगी। यानी दोस्तों इस मतदान केंद्र पर अंदर बैठने वाले कर्मचारियों के अलावा जो मतदान केंद्र के बाहर पुलिसकर्मी हैं, मोबाइल पार्टियां हैं, होम गार्ड्स हैं और ग्राम रक्षक दल के सदस्य हैं, एनसीसी के सदस्य हैं और भूतपूर्व जो भी सैनिक हैं जो इस लोकसभा चुनाव में अपनी ड्यूटी देंगे, उनको भी इस डिब्बा बंद भोजन या नकद राशि उपलब्ध करवाई जाएंगी। और आपको मैं बता दूं कि सेक्टर मजिस्ट्रेट व जोनल अधिकारियों को पंद्रह सौ रुपये मिलेगा। यानी कि दोस्तों ये बड़े अधिकारी हैं, इनको पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे। सेक्टर मजिस्ट्रेट और जोनल अधिकारियों को एक मुश्त पंद्रह सौ रुपये मानदेय मिलेगा। भारत निर्वाचन आयोग ने चुनाव कार्य में नियुक्त सेक्टर मजिस्ट्रेट एवं जोनल अधिकारियों के लिए मुफ्त पंद्रह सौ रुपये मानदेय के रूप में निर्धारित किया गया है। इसी तरह video surveillance team, video viewing team, accounting team, monitoring control room और कॉल सेंटर में तैनात staff, media certificate, sun and monitoring committee, flying squad, static surveillance और आदि अनेक कर्मचारियों की टीम होगी। सदस्यों के लिए भी मानदेय की दरें निर्धारित की गई हैं। और आपको मैंने जिन टीमों का नाम बताया अभी, उन टीमों या कमेटी में शामिल द्वितीय श्रेणी के अधिकारियों को बारह सौ रुपये यानी कि एक हज़ार दो सौ रुपये और तृतीय श्रेणी के अधिकारियों को, कर्मचारियों को एक हज़ार रुपये एक मुश्त तथा चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को दो सौ रुपये की राशि दी जाएंगी और ये राशि प्रतिदिन के मान से मानदेय का भुगतान किया जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि जो सेक्टर मजिस्ट्रेट और जोनल अधिकारी हैं उनको तो एक दिन के पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे और इसके साथ ही जो भी है मैं आपको मॉनिटरिंग कंट्रोल रूम और कॉल सेंटर में तैनात स्टाफ और अनेक सदस्यों की टीम या मौजूद रहेगी उनको बारह सौ रुपये यानी कि द्वितीय श्रेणी के अधिकारियों को एक हज़ार दो सौ रुपये और तृतीय श्रेणी अधिकारियों यानी कि कर्मचारियों को एक हज़ार रुपये की मुफ्त राशि दी जाएंगी। और इसके अलावा जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है उनको दो सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से ये मान मानदेय दिया जाएगा। जबकि इनकम टैक्स इंस्पेक्टर को बारह सौ रुपये की राशि मानदेय के रूप में एक मुश्त दे होगी। आयोग के अनुसार माइक्रो ऑब्जर्वर को एक मुश्त एवं एक हज़ार रुपये तथा मतगणना ऑब्जर्वर को ढाई सौ रुपये प्रतिदिन के मान से मानदेय का भुगतान किया जाएगा। चुनाव ड्यूटी में लगे शासकीय वाहक चालकों को मानदेय पूर्व निर्धारित दरों के अनुसार ही ये मानदेय दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको इस वीडियो के माध्यम से और इस पहली न्यूज़ के माध्यम से आपको पूरी डिटेल के माध्यम से जानकारी मिली गई होगी।
कि इन सरकारी कर्मचारियों को लोकसभा चुनाव 2019 में इनकी ड्यूटी लगेगी, जिसमें उनको कितना कितना मानदेय दिया जाएगा, प्रतिदिन का मानदेय और बंद डिब्बा भोजन का डेढ़ सौ रुपये अलग से दिया जाएगा। इसकी पूरी डिटेल के माध्यम से आपको जानकारी मिलेगी होगी। अब बढ़ते दोस्तों अगली खबर की ओर। अगली खबर आप देख सकते हो मध्य प्रदेश से है, बालाघाट से, और ये न्यूज आंगनवाड़ी कर्मचारियों के लिए बहुत ही बड़ी न्यूज है। आप देख सकते हो कि बच्चों की देखभाल के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता रहेगी तैनात, यानी कि लोकसभा चुनाव 2019 में आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की ड्यूटी लगेगी और ये ड्यूटी बच्चों की देखभाल के लिए तैनात रहने के लिए लगेगी। और आपको बता दूं कि ये न्यूज़ 20 अप्रैल 2019 की है। आप देख सकते हो ये न्यूज़ पब्लिश डेट। मतदान करने के लिए 11 दस्तावेज किए गए निर्धारित। कलेक्टर सभाकक्ष में लोकसभा चुनाव संबंधी हुई प्रेस वार्ता। आप देख सकते हो इंडोर की ये न्यूज़ है। नई दुनिया प्रतिनिधि कलेक्टर सभाकक्ष में शनिवार को लोकसभा चुनाव संबंधी प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। इस दौरान जिला निर्वाचन अधिकारी श्रीमती सुरभि गुप्ता ने कहा है कि लोकसभा चुनाव जिले में स्वतंत्र, निष्पक्ष एवं शांतिपूर्वक कराया जाएगा। लोकसभा चुनाव संबंधी सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी ने कहा है कि 29 अप्रैल को लोकसभा चुनाव के लिए मतदान किया जाएगा। इसके लिए विधानसभा क्षेत्र शाहपुर में 336 व विधानसभा क्षेत्र डिंडोरी में 319 को मिलाकर कुल 655 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। जिले में दिव्यांग वोटर्स को भी पहचान कर ली गई है। दिव्यांग मतदाताओं को मतदान केंद्रों तक लाने ले जाने की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएंगी। जिला निर्वाचन अधिकारियों ने बताया कि मतदान केंद्रों में दिव्यांग, गर्भवती महिलाओं व वृद्ध मतदाता बिना कतार में लगे मतदान कर सकेंगे। महिला मतदाताओं के बच्चों को देखरेख के लिए मतदान केंद्रों में आंगनवाड़ी कार्यकर्ता व सहायिकाओं की ड्यूटी लगाई जाएंगी। यानी कि दोस्तों महिला मतदाताओं के बच्चों की देखभाल के लिए इन आंगनवाड़ी केंद्रों पर, इन मतदान केंद्रों पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता व सहायिकाओं की ड्यूटी लगेगी। ग्यारह दस्तावेजों की की गई है सुविधा। जिला निर्वाचन अधिकारी ने कहा है कि जिले के मतदान मतदाताओं को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए मतदाता जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार लोकसभा चुनाव में मतदान के समय मतदाताओं को अपनी पहचान कराने संबंधित ईपिक कार्ड तथा ग्यारह अन्य प्रकार के दस्तावेज प्रस्तुत भी किए गए हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि लोकसभा चुनाव में इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों की ड्यूटी लगेगी। जो भी कर्मचारी आएंगे उनके बच्चों की देखभाल के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता व सहायिकाओं की ड्यूटी लगाई जाएंगी। तो फ्रेंड्स आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी डिटेल के माध्यम से जानकारी मिल गई होगी कि आने वाले लोकसभा चुनाव 2019 में किन किन कर्मचारियों को कितना मानदेय दिया जाएगा लोकसभा चुनाव ड्यूटी में, और इसके अलावा भी जो आंगनवाड़ी कर्मचारी की ड्यूटी क्या रहेगी, इसकी पूरी डिटेल के माध्यम से आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिली गई होगी। तो अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद है तो इस वीडियो, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप अपना ज़रूर मत दीजिएगा। यानी कि फ्रेंड्स इन आंगनवाड़ी कर्मचारियों को ये जो राशि दी जाती है ये इनके लिए बेहतर है या इससे भी ज़्यादा दी जानी चाहिए या इससे कम दी जानी चाहिए, इसका राय अपनी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इस वीडियो को अपने आंगनवाड़ी कर्मचारी और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि उनको भी पता चल सके कि उनके सरकारी कर्मचारी होने के कारण उनको जो लोकसभा चुनाव 2019 में उनकी ड्यूटी लगेगी, इस ड्यूटी में उनको कितना मानदेय दिया जाएगा उसकी पूरी डिटेल के माध्यम से उनको भी जानकारी मिल सकेंगी। और अंत में दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो मैं इस वीडियो को देखने के लिए आपने अपना कीमती टाइम निकाला। भगवान करे आपका दिन बहुत ही बहुत शुभ हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thanks for you watching my video.